Welcome to exam guruji by arvind sir. भारत में यूरोपियों का आगमन, पूरी वीडियो आप देखेंगे, मैं दावे के साथ कहता हूँ एक भी प्रश्न आपका मिस नहीं होने वाला है। अंत तक बने रहिएगा, पूरी कहानी हम आपको स्टोरी जैसे बनाएंगे, बताएंगे और एक एक पॉइंट को आपको ध्यान से देखना है। अभी नोट करने का प्रयास नहीं करना है, सिर्फ आपको पूरी वीडियो ध्यान से सुननी है। उसके बाद आप फिर से पढ़ के भी नोट बना सकते हैं और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जिसका नाम exam guruji by arvind sir है, जिस पे सात हज़ार प्लस बच्चे जुड़े हैं। आप जाके वहाँ से इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो पहले पूरी कहानी आप सुनिएगा, फिर आगे क्लास अगर आपको अच्छी लगेगी तब आप चैनल सब्सक्राइब करिएगा, अपने मित्र तक शेयर करिएगा, अन्यथा कोई बात नहीं। तो चलिए सबसे पहले हम देखेंगे प्रथम पुर्तगाली तथा प्रथम यूरोपीय यात्री। आपसे पूछा जाए प्रथम यूरोपीय यात्री या प्रथम पुर्तगाली यात्री वास्को डिगामा नौ दिन की समुद्री यात्रा के बाद अब्दुल मलिक नामक गुजराती पथ प्रदर्शक की सहायता से चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में कालीकट के समुद्र तट पर उतरा। आपसे ये पॉइंट आपको याद रखना है। सबसे पहले वास्को डिगामा कब आया? चौदह सौ अट्ठानवे में एक गुजराती व्यक्ति अब्दुल मलिक नामक पथ प्रदर्शक की सहायता से कहाँ उतरा? कालीकट में उतरा। आगे पॉइंट दोस्त क्या हुआ कि जब वो कालीकट पे उतरा तो कालीकट के जो शासक थे, कालीकट के जो राजा जमोरिन थे, जमोरिन थे, जमोरिन ने वास्को डिगामा का स्वागत किया। कालीकट के जो राजा थे जमोरिन ने वास्को डिगामा का स्वागत किया। एक पॉइंट याद रखना है, जब वास्को डिगामा वहाँ पे पहुँचे तो किसने उनका विरोध किया? तो लेकिन कालीकट के समुद्र तटों पर पहले से ही व्यापार कर रहे थे अरबों ने। तो जैसे ये वहाँ पे पहुँचे तो इसके पहले अरब लोग जो थे वो व्यापार कर रहे थे, उन्होंने वास्को डिगामा का क्या किया? विरोध किया और राजा जमोरिन ने उनका क्या किया? स्वागत किया। ये पॉइंट आपको याद रखना है। वास्को डिगामा ने भारत में काली मिर्च के व्यापार से साठ गुना अधिक मुनाफा कमाया। कहने का मतलब वास्को डिगामा जब पुर्तगाल से आया तो उसका जितना पैसा लगा था आने जाने में, उसका साठ गुना अधिक उसने सिर्फ मसाले के व्यापार से कमा लिया। ये आपको याद रखना, कितना गुना? तो साठ गुना। आगे कहा गया पुर्तगालियों ने पंद्रह सौ तीन ईस्वी में, पंद्रह सौ तीन ईस्वी में कोचीन में अपनी पहली व्यापारिक कोठी की स्थापना की। पूछा जा सकता आपसे कि पुर्तगाली ने सबसे पहले अपनी व्यापारिक कोठी कहाँ लगाई? तो कोचीन में। और कब लगाई? पंद्रह सौ तीन ईस्वी में।
आगे क्या है दोस्त, यहाँ पे देखेंगे, और भारत में प्रथम पुर्तगाली वायसराय के रूप में, पॉइंट ध्यान से देखना है, भारत में प्रथम पुर्तगाली वायसराय के रूप में फ्रांसिस्को डी अल्मेडा 1505 में आए और 1509 तक उनका आगमन रहा। कहाँ पे? भारत में। पूछा जा सकता है आपसे भारत के प्रथम पुर्तगाली वायसराय तो फ्रांसिस्को डी अल्मेडा थे। क्या हुआ जब फ्रांसीसी डी अल्मेडा जो थे ये सबसे पहले आए थे। जब आपको पता होगा जब कोई सबसे पहले आता है तो वह इतना खुला हुआ नहीं रहता है, लेकिन जब अल्मेडा के बाद अल्फांसो डी अल्बुकर्क आए तो उन्होंने 1509 में 1509 में पुर्तगालियों पुर्तगालियों का वायसराय बनकर भारत आए। अल्मेडा के बाद अल्फांसो डी अल्बुकर्क, अल्बुकर्क आप पढ़ते होंगे, इनका पूरा नाम अल्फांसो डी अल्बुकर्क है। ये 1509 ईस्वी में पुर्तगालियों के वायसराय बनकर भारत आए और जब ये आए तो इन्होंने 1510 ईस्वी में बीजापुरी शासक जो थे यूसुफ आदिल शाह से गोवा को छीनकर अपने अधिकार में कर लिया। ये याद रखना है कि अल्बुकर्क ने गोवा को 1510 ईस्वी में आदिल शाह से छीनकर अपने अधिकार में कर लिया। और जब अपने अधिकार में किया, और आपको याद रखना है ये लोग क्या किए, पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में गोवा में ही पुर्तगालियों ने भारत की प्रथम प्रिंटिंग प्रेस का स्थापित किया। ये याद रखना है, प्रथम प्रिंटिंग प्रेस गोवा में स्थापित हुआ और किसने किया था? पुर्तगालियों ने। आगे यहाँ पे पॉइंट दिया गया है, पुर्तगाली गोवा, दमन और दीव पर उन्नीस सौ इकसठ तक शासन करते रहे। आपको याद रखना है, इस प्रकार वह सबसे पहले कब आए? चौदह सौ अट्ठानवे में आए और सबसे अंत में उन्नीस सौ इकसठ में वापस गए। ये पॉइंट आपको याद रखना है। उन्नीस सौ इकसठ तक पुर्तगालियों ने गोवा, दमन और दीव पर क्या किया? शासन किया। और इधर पुर्तगालियों की कहानी के साथ साथ धीरे धीरे डच का आगमन हुआ। किसका हुआ? डच का आगमन। तो आपसे पूछा जाता है भारत में आने वाला पहला डच नागरिक कौन था? तो उसका नाम था कार्नेलिस हेडस्तमान। आपको याद रखना है कार्नेलिस डे हस्तमान था। वह पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी में भारत आया और वह पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी में भारत आया। और किस तरह यहाँ पे देखेंगे, डचों ने भारत में सभी महत्वपूर्ण मसाला उत्पादन के क्षेत्रों पर कब्जा कर लिया और पुर्तगालियों की शक्ति को कमजोर कर दिया। यहाँ पे पुर्तगाली भी मसाला का काम करते थे, लेकिन जब डचों ने अपना काम स्टार्ट किया तो पुर्तगाली क्या हो गए? पुर्तगाली थोड़ा सा कमज़ोर पड़ गए डचों के आगे।
और फिर क्या हुआ, डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हो गई। और डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हो गई? 1602 ईस्वी में डच ईस्ट इंडिया की कंपनी स्थापित हुई। और जब 1602 ईस्वी में स्थापित हुई तो डचों ने क्या किया, जब इनका बिजनेस तेज़ी से चलने लगा तो इन्होंने 1605 ईस्वी में मसूलीपट्टनम में प्रथम डच कारखाना की स्थापना की। याद रखना है, ईस्ट इंडिया कंपनी डच की 1602 में और पहला डच कारखाना की स्थापना की 1605 ईस्वी में। क्या हुआ दोस्त, सबसे पहले पुर्तगाली यात्री आए थे तो पुर्तगाली यात्रियों ने भारत की यात्रा को समुद्री मार्ग खोज निकाला था और उसी मार्ग की जानकारी लेकर, ध्यान से समझना है, जिस समुद्र मार्ग को पुर्तगालियों ने खोजा था उसी मार्ग की जानकारी लेकर तथा व्यापार की तैयारी करके, व्यापार के लिए, व्यापार की तैयारी करके इंग्लैंड से सन 1608 में हेक्टर नामक एक जहाज, हेक्टर नामक, कभी-कभी रेड ड्रैगन भी कहा जाता है, जहाज का नाम याद रखना है, एक जहाज भारत के लिए रवाना हुआ। क्या किस लिए रवाना हुआ? व्यापार करने के लिए रवाना हुआ। कहाँ से रवाना हुआ? इंग्लैंड से रवाना हुआ। अंग्रेजों ने वहाँ से व्यापार के लिए आए, वहाँ से चले और किस रास्ते से? जिस रास्ते से पुर्तगालियों ने आया था। और इस जहाज के जो कैप्टन थे उनका नाम था हाकिंस। हाकिंस था। हेक्टर नामक जहाज सूरत के बंदरगाह पर आकर रुका। कहाँ पे पूछा जा सकता है कि जब अंग्रेज सबसे पहले आए तो उनका जहाज कहाँ पे रुका? तो सूरत के बंदरगाह पर जाकर सॉरी दोस्त आकर रुका। उस समय जो मुगल का बादशाह था वह जहांगीर का शासन था। वहाँ पे जो मुगल बादशाह था वह कौन था? जहांगीर। और जहांगीर का ही शासन था। याद रखना, जहांगीर को न्याय का जंजीर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? न्याय का जंजीर भी कहा जाता है। और अब क्या हुआ, जब हाकिंस वहाँ पे आया, जब हाकिंस आया तो हाकिंस ने जहांगीर को पुर्तगालियों के खिलाफ भड़काया। याद रखना, क्योंकि पहले से ही पुर्तगाली यहाँ पे थे, उसके बाद डच आए और डच के बाद हाकिंस आए। तो हाकिंस जब यहाँ पे पहुँचे तो उन्होंने देखा कि पुर्तगाली और जो डच है वह ऑलरेडी पहले से व्यापार कर रहे हैं। तो उन्होंने क्या किया, जो राजा थे जहांगीर, उन्होंने पुर्तगालियों के खिलाफ क्या कर दिया, भड़काया, उन्हें भड़काया तथा जहांगीर से कुछ विशेषताएं, कुछ विशेष सुविधाएं तथा अधिकार प्राप्त कर लिया। जहांगीर को भड़काकर हाकिंस ने पुर्तगाली के खिलाफ उनसे कुछ विशेष सुविधाएँ ले ली और उस कुछ अधिकार प्राप्त कर लिया। फिर क्या हुआ, जब उन्हें अधिकार प्राप्त हुआ तो सन 1611 ईस्वी में मसूलीपट्टनम आंध्र प्रदेश में ब्रिटिश कंपनी ने अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित हुई कर दी। अब याद रखना है, 1611 में ब्रिटिश कंपनी ने भी मसूलीपट्टनम में अपनी फैक्ट्री स्थापित कर दी। और फिर क्या हुआ, वही लोग जो वहाँ के जहांगीर थे, जो राजा थे, उन पर मक्खन लगाते रहे और मक्खन लगाते रहे और मक्खन लगाते ही 1613 ईस्वी में जहांगीर ने एक आज्ञा, एक आज्ञा पत्र द्वारा, जहांगीर ने एक आज्ञा पत्र द्वारा अंग्रेजों को सूरत में अस्थायी रूप से कोठी स्थापित करने की अनुमति दे दी। अभी तक था अस्थायी था, लेकिन 1613 में सूरत में अंग्रेजों को अस्थायी रूप से कोठी स्थापित करने की अनुमति दे दी। फिर क्या हुआ, सन 1600 में, ये याद रखना है, जो सन 1600 में कंपनी बनी थी अंग्रेजों की, ये पॉइंट याद रखना, अभी तक पेपर में नहीं पूछा गया लेकिन पूछा जा सकता है। सन 1600 में शुरू हुई अंग्रेजी कंपनी 2005 में एक भारतीय कारोबारी जिसका नाम संजीव मेहता है, उसने इस कंपनी को खरीद लिया है। कभी-कभी आपसे पूछा जा सकता है कि 1600 ईस्वी में अंग्रेजों की जो कंपनी है वो किस भारतीय ने खरीदा, तो संजीव मेहता ने 2005 में खरीदा है। ये पॉइंट भी याद रखना है। अगर क्लास अच्छी लग रही है तो चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने मित्र तक जरूर शेयर करें। अगर इसमें 2000 व्यू आ रहा है तो आपको ऐसे ही क्लास मिलने वाली है। फिर क्या हुआ दोस्त, आगे हम बताने से बता दें, अंग्रेजी का, अंग्रेजों का शासनकाल ऐसे चलता रहा और धीरे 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 क्या हुआ, प्लासी का युद्ध आगे आ गया। अब प्लासी के युद्ध में क्या हुआ पहले हम जानेंगे। उस समय सिराजुद्दौला जो थे वो बंगाल के नवाब थे। सिराजुद्दौला जो थे वह क्या थे, बंगाल के नवाब थे। उन्होंने अपने दादा अली वर्दी खान के बाद बंगाल के नवाब बने थे। अली वर्दी खान उनके दादा थे और अली वर्दी खान के बाद सिराजुद्दौला जो थे वो बंगाल के क्या बने, नवाब बने। और जब वो बंगाल के नवाब बने उसी समय क्या हुआ कि पहले से अंग्रेज लोग यहाँ पे रह रहे थे और सिराजुद्दौला क्या थे, सिराजुद्दौला ने यहाँ नवाब बने, सिराजुद्दौला के नाम पे रखा, याद रखना है। सिराजुद्दौला ने अंग्रेजों को अपने स्थानों को किलेबंदी नहीं करने का निर्देश दिया। उस समय जो अंग्रेज थे वह सभी स्थानों पर किलेबंदी कर रहे थे। तो क्या हुआ कि उस समय जब वह किलेबंदी कर रहे थे तो जो सिराजुद्दौला थे उन्होंने कहा कि हमारे स्थान पे आप किलेबंदी नहीं कर सकते हैं। और इसका उल्लंघन करते हुए अंग्रेजों ने कलकत्ता में जो फोर्ट विलियम था उस पर किलेबंदी प्रारंभ कर दी। कहने का मतलब सिराजुद्दौला को रोकने के बाद भी वह लोग नहीं माने और फोर्ट विलियम जो था वहाँ पर उन्होंने किलेबंदी प्रारंभ ही कर दी अंग्रेजों ने। और जब वह वहाँ पे प्रारंभ किए किलेबंदी तो क्या हुआ आगे फिर पॉइंट क्या हुआ, बंगाल के नवाब को क्रोधित करते हुए अंग्रेजों ने नवाब के शत्रु कृष्णदास की शरण दे दी। कहने का मतलब यहाँ पे दोस्त क्या हुआ, यहाँ पर उनको रोकने पर भी वह नहीं माने और किलेबंदी कर दी। और फिर जो सिराजुद्दौला थे, सिराजुद्दौला के जो दुश्मन थे शत्रु जो दुश्मन थे, शत्रु थे, उनका नाम था कृष्णदास। और कृष्णदास को किसने शरण दे दिया? अंग्रेजों ने दे दिया। अब इधर क्या हुआ कि यहाँ पे सिराजुद्दौला को कहने पर उन्होंने नहीं माना, किलेबंदी की। और यहाँ पे क्या हुआ, उन्होंने ना उनके शत्रु को ही अपने, उन्हें उनके शत्रु को ही अंग्रेजों ने शरण दे दिया। अब दो दो बार ऐसे कर किया तो क्या हुआ, सिराजुद्दौला भी गुस्से में आए। और क्या हुआ यहाँ पे देखेंगे ध्यान से, उपरोक्त मुद्दों के कारण बंगाल के जो नवाब ने, बंगाल के नवाब मतलब सिराजुद्दौला ने कलकत्ता के किले पर हमला किया। जब ये सब पॉइंट हो गया तब उन्हें गुस्सा आया और उन्होंने कलकत्ता के किले पर हमला कर दिया और यौन नियंत्रण स्थापित कर लिया। और कलकत्ता को हमला करने के बाद वहाँ पर उन्होंने जीत भी हासिल कर ली। और जून 1756 में अनेक ब्रिटिश अधिकारियों को कैद कर लिया। जो ब्रिटिश अधिकारी वहाँ पे थे, जब उन्होंने वहाँ पे जीत हासिल की तो जो अधिकारी थे उन्हें कैद कर लिया और उन्हें फोर्ट विलियम में एक काल कोठरी में रखा। मतलब सभी अधिकारियों को जो फोर्ट विलियम था उसमें एक काल कोठरी मतलब एक कमरा था, उसी में सभी को एक साथ अंदर बंद कर दिया। कितने लोग थे? 146 लोगों को कैद किया। और बाद में क्या सूचना मिली कि सभी लोग मर गए, केवल केवल 23 पुरुष ही जीवित थे। 146 लोगों को उन्होंने कैद किया और उस काल कोठरी में जब बंद किया तो सभी की मृत्यु हो गई दम घुटने से, केवल 23 लोग ही बचे थे। और इस घटना को याद रखना, इस घटना को ब्लैक होल त्रासदी भी कहा जाता है। आपसे पूछा जा सकता है कि ब्लैक होल त्रासदी किसे कहते हैं, तो ये पॉइंट आशा करता हूँ समझ में आ गया होगा। दोस्त अगर क्लास अच्छी लग रही है तो अपने मित्र तक जरूर शेयर करना, क्योंकि जब इसमें अच्छे व्यू और लाइक आते हैं तो इसी तरह वीडियो बनाने का मन करता है। क्योंकि जब आप लोग लाइक करते हैं और कमेंट अच्छे अच्छे करते हैं तो इंसान पॉजिटिविटी में आता है और वो अच्छा सा अच्छा कंटेंट लाने में उस अच्छा सा अच्छा कंटेंट लाने में उसकी मतलब मदद होती है। और वो सोचता है कि और कितना ही अच्छा कंटेंट हम लेके आएँ जिससे हमारे जो सब्सक्राइबर हैं उन्हें कभी भी कोई पेपर में समस्या ना हो। तो मित्र कहने का मतलब है अगर आप चैनल पे नए हैं तो अपने मित्र तक जरूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। क्या हुआ, इसे ब्लैक होल त्रासदी भी कहा जाता है। अब क्या हुआ, ब्लैक होल की घटना से क्षुब्ध मतलब गुस्से में ईस्ट इंडिया कंपनी के, ईस्ट इंडिया कंपनी ने यहाँ पे, सॉरी दोस्त, यहाँ पे कंपनी के जो नवाब थे, मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी के जो नवाब थे, उन्होंने हमले की योजना बनाई। ईस्ट इंडिया कंपनी के जो अध्यक्ष थे उन्होंने सिराजुद्दौला पे हमले की योजना बना दी, क्योंकि 146 लोगों में सभी को बंद कर दिया था और जिसमें 23 ही अंग्रेज बचे थे और सभी लोग मर गए थे। इसे देखकर उन्हें भी दुख हुआ। तो ईस्ट इंडिया कंपनी के जो सेनापति थे ईस्ट इंडिया कंपनी के सेनापति जो थे उन्होंने हमला करना तो चाहा सिराजुद्दौला के ऊपर, ध्यान से समझिएगा, हमला तो करना उनके ऊपर चाहा, लेकिन इन इनके पास सेना जो थी बहुत कम थी। किसके पास? ईस्ट इंडिया कंपनी के पास। तो उन्होंने एक धोखाधड़ी किया, और धोखाधड़ी क्या किया, जो सेनापति कौन था उस समय ये याद रखना है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का सेनापति रॉबर्ट क्लाइव था। तो उन्होंने क्या किया, जो सिराजुद्दौला थे, सिराजुद्दौला थे, सिराजुद्दौला के सेनापति जो मीर जाफर थे, मीर जाफर को उन्होंने अपने तरफ मिला लिया और उनसे कहा कि आप हमारे इस युद्ध में मदद करो, आप हमारे इस युद्ध में मदद करो, और जब सिराजुद्दौला की हार होगी तो मैं तुम्हें बंगाल का नवाब बना दूंगा। तो सेनापति जो था सिराजुद्दौला का, वह लालच में पड़ गया मीर जाफर, और वह अंग्रेजों की तरफ हो गया। इसके बारे में सिराजुद्दौला को नहीं पता था। फिर क्या हुआ, रॉबर्ट क्लाइव ने सिराजुद्दौला पर अपनी विजय के पश्चात और इस पे हमला होता है, और क्या हुआ कि सिराजुद्दौला हार जाता है, और हारने के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने जो वादा किया था मीर जाफर को, मीर जाफर किसका सेनापति था? सिराजुद्दौला का, जो वादा किया था कि मैं तुम्हें नवाब बना दूंगा, तो उन्होंने बंगाल का नवाब बना दिया और उसने अंग्रेजों ने अपना वादा पूरा किया। लेकिन आप ये याद रखना, मीर जाफर जो है बहुत ही शातिर इंसान था, इसने क्योंकि अपने से अपने राजा के साथ ही बहुत बड़ा छल किया। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे, जब यह बंगाल का नवाब बना, जब यह बंगाल का नवाब बना, ये पॉइंट आपको याद भी रखना है, जो प्लासी का युद्ध हुआ यह 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को कलकत्ता के पास भागीरथी के नदी के तट पर बंगाल का युद्ध हुआ, ये याद रखना है। भागीरथी नदी के तट पर बंगाल के प्लासी क्षेत्र में युद्ध लड़ा गया है। आपसे पूछा जा सकता है, बंगाल के प्लासी क्षेत्र में 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को भागीरथी नदी के किनारे यह युद्ध लड़ा गया है। अब आगे क्या हुआ मेरे भाई, ध्यान से समझना। फिर क्या हुआ, जब सिराजुद्दौला की हार होती है तो सिराजुद्दौला जो है, जो बंगाल के पहले से नवाब थे, वो अपनी सेना को लेकर भागने का प्रयत्न किया, भागने का प्रयास किया। उन्हें लगा कि हम हार जाएंगे क्योंकि जो हमारे सेनापति हैं वह अंग्रेज़ों की तरफ जा चुके हैं और अब हमें जीतना बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है। उसी समय जो मीर जाफर का बेटा था मीरन, मीर जाफर के बेटे मीरन ने सिराजुद्दौला की हत्या कर दी। किसकी? सिराजुद्दौला की हत्या कर दी। अब दोस्त क्या हुआ कि प्लासी के युद्ध के विजय के पश्चात मीर जाफर को ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा बंगाल के नवाब के रूप में ताज पहनाया गया, क्योंकि जो वादा अंग्रेज़ों ने किया था, कहा अभी ही हम इसे ताज पहना देते हैं। तो कुछ उन्होंने ताज पहनाया, लेकिन इनके साथ भी सही नहीं हुआ। आप आगे देखेंगे सत्रह ईस्वी में, ध्यान से देखिएगा, सत्रह ईस्वी में बक्सर के युद्ध के पश्चात ब्रिटिश भारतीय उपमहाद्वीप में एक प्रभुत्व शक्ति बन गई। कहने का मतलब जहाँ पे देखो, जहाँ जो थी ब्रिटिश कंपनियाँ वो धोखाधड़ी से जीत गई और जीतते हुए जब बक्सर का युद्ध हुआ, बक्सर का युद्ध हुआ और बक्सर के युद्ध के पश्चात जो ब्रिटिश कंपनी थी वो एक बहुत ही उप अपने महाद्वीप में जो उपमहाद्वीप था भारत का, वहाँ पे एक प्रभुत्व शक्ति बना लिया और एक पावरफुल कंपनी हो गई। क्या हुआ दोस्त, अब आगे देखेंगे, उसने उसके संबंध अंग्रेजों से खराब हो गए। किसके संबंध? मीर जाफर के। मीर जाफर कौन था? बंगाल का नवाब बना था। किसने बनाया था? के अंग्रेजों ने बनाया था। तो मीर जाफर के अंग्रेजों से जब संबंध खराब होने लगे तो वह तंग आकर उसने गद्दी छोड़ दी। फिर उसके दामाद मीर कासिम गद्दी पर बैठा। बंगाल का जो नवाब कौन बना? मीर कासिम। आपसे पूछा जा सकता है कि कि मीर जाफर के बाद गद्दी पर कौन बैठा, तो मीर कासिम बना। लेकिन मीर कासिम जब गद्दी पर बैठा तो उसने क्या किया, अंग्रेजों के साथ धोखा किया, दगा किया, फिर उसे हटा दिया गया और फिर से फिर से मीर जाफर को बंगाल का नवाब बना दिया गया। जब बंगाल का नवाब बना दिया गया उन्हें, उसके कुछ दिनों बाद उनकी मृत्यु हो गई और मृत्यु के बाद कलकत्ता काउंसिल ने उसके दूसरे बेटे निजामुद्दौला को नवाब बना दिया। ये याद रखना है, कलकत्ता काउंसिल ने उसके दूसरे बेटे को, निजामुद्दौला को नवाब बना दिया। तो आशा करता हूँ यहाँ तक कहानी आप समझ गए होंगे। अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी है तो कमेंट करके बताएं कि कैसी लगी। अगर आप लोग चाहेंगे तो ये सीरीज आपकी पूरी ख़त्म की जाएगी और अगली सीरीज जल्द आपको देखने को मिलेगा। अगर क्लास अच्छी लगी तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, अपने मित्र तक ज़रूर शेयर करें। तो मिलूंगा एक दूसरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।